क्लोज पे क्लिक करेंगे तो ये बंद हो रहा है यहाँ से भी। सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ सब लोग बढ़िया होंगे। तो यार आज हम डिस्कस करेंगे कि हम bootstrap में मॉडल्स कैसे अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो हमें पता है कि जो bootstrap है वो एक लाइब्रेरी है सीएसएस की और जावास्क्रिप्ट की, राइट। bootstrap का बेनिफिट हमें ये होता है कि हमें जो कोडिंग है वो फ्रॉम द स्क्रैच नहीं करनी पड़ती, राइट। हमें काफ़ी सारा कोड बनाया बनाया मिल जाता है जो आप इजीली यूज़ कर सकते हो और जल्दी से जल्दी अपना काम जो है वो कर सकते हो, राइट। बट कई बार प्रॉब्लम ये होती है कि bootstrap में हम क्लासेस तो लगा देते हैं, राइट, या हम एट्रीब्यूट्स वगैरह जो यूज़ करते हैं bootstrap में वो हम लगा तो देते हैं, बट हमें उसका मीनिंग नहीं पता होता, राइट। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आपको मीनिंग पता हो। तो जब आप bootstrap में कोडिंग करते हो तो बेसिकली जो क्लासेस होती हैं उनका आपको मीनिंग पता होना चाहिए, प्लस आपको जो क्लासेस का ऑर्डर है वो पता होना चाहिए कि कौन सी क्लास पहले आ रही है, कौन सी क्लास बाद में आ रही है, राइट। तो हम मॉडल्स अप्लाई करते हैं bootstrap में और थोड़ा सा इसी चीज़ के बारे में फोकस करेंगे, राइट, कि क्लासेस का मीनिंग क्या है और कौन सी क्लास पहले आनी चाहिए, कौन सी क्लास बाद में आनी चाहिए, राइट। तो आपने इस वेबसाइट पे जाना है getbootstrap.com पे, राइट। तो getbootstrap.com में आपको डॉक्स में जाना है यहाँ से, और यहाँ से आपने जहाँ पे include bootstrap C S S and J S लिखा हुआ है, राइट, इंट्रोडक्शन में, ये आपने कोड यहाँ से कॉपी करना है इसका, राइट। तो इसका बेनिफिट ये है कि इसमें सी एस एस जो है वो ऑलरेडी लगी हुई है, जो कि सी डी एन है, राइट, और जावास्क्रिप्ट भी इसमें ऑलरेडी bootstrap की लगी हुई है, जो अगेन यहाँ पे सी डी एन का लिंक है। तो सी डी एन के लिंक्स ज़्यादा परफॉर्मेंट होते हैं, तो आप इन्हीं को यूज़ किया करो, राइट। तो ये कोड मैं यहाँ से पेस्ट कर देता हूँ उसमें। ओके, सो हम एक बटन यहाँ पे लगाते हैं, राइट, क्लास बी टी एन। अब ये बी टी एन क्लास क्या करती है यहाँ पे, ये बेसिकली डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग रिमूव कर देती है बटन्स की, ठीक है। अगर मैं इसका आउटपुट चेक करूँगा, आप नोटिस करो जो डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग थी बटन की वो सारी की सारी निकल गई है, ठीक है। तो इसके बाद आप यहाँ पे स्पेस देके बी टी एन हाइफन कोई भी कलर वगैरह अपने एंड पे दे सकते हो। तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स होते हैं, जैसे प्राइमरी डार्क ब्लू कर देगा इसको, राइट, इन्फो होता है ये लाइट ब्लू कर देगा इसको। तो मैं डेंजर यूज़ कर लेता हूँ यहाँ से, डेंजर इसको डार्क रेड कर देगा बेसिकली, राइट। तो ये सारी क्लासेस क्या करती हैं, इनकी डॉक्यूमेंटेशन आपको bootstrap की वेबसाइट में मिल जाती है। तो अभी बेसिकली हमारा फोकस यहाँ पे मॉडल्स में है, तो ज़्यादा हम इसको डिस्कस नहीं कर रहे फिलहाल। और मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि अगर आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं वीडियो क्रिएट कर दूंगा इसके लिए आपके लिए। तो आउटपुट चेक करते हैं दोबारा, तो इसने इसको रेड कर दिया होगा, राइट। सो देखो मैंने यहाँ पे एक डिव लगा दिया।
राइट। और मैंने कुछ भी इसमें टेक्स्ट लिख दिया हुआ है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे data hyphen B S hyphen toggle is equal to modal लगाना है यहाँ से आपने, ठीक है। और data hyphen B S hyphen target is equal to यहाँ पे आपने हैश कोई भी आपने नाम देना है इसका। तो ये बेसिकली आईडी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जो भी आप नाम यहाँ पे दोगे इस पॉइंट पे, उसी नाम की आईडी आपने डिव में लगानी है। तो जो मॉडल का कंटेंट होगा वो सारा इस डिव के बीच में आने वाला है, ठीक है। तो आपने वो कंटेंट सारा यहाँ पे इसके बीच में लगाना है जो आईडी से टारगेट होगा। तो बेसिकली मैं ये बोल रहा हूँ कि जब मैं बटन पे क्लिक करूँ तो जो मॉडल है वो शो कर देना, सिंपल, ठीक है। टॉगल का मतलब बेसिकली होता है ऑन या ऑफ। अगर मैं क्लिक करूँ तो ऑन हो जाए, दोबारा क्लिक करूँ तो ऑफ हो जाए, इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपने लगाना है। सेकेंडली आपने याद रखना है bootstrap में अगर डाटा एट्रीब्यूट आप देख रहे हो, इसका मतलब जावास्क्रिप्ट है, राइट, जो टारगेट कर रही है इस कोड को जो यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। ओके, तो आउटपुट देखते हैं क्या आती है। अब देखो जैसे इसमें, इसमें मैं क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पे नोटिस करो ये चीज़ यहाँ पे आपको शो हो रही है, है ना। तो बेसिकली आपका मॉडल यहाँ पे बन चुका है, बाकी सारा काम आगे स्टाइलिंग का ही है, राइट। तो अब आपने यहाँ पे div dot modal hyphen dialog लगाना है। इसको मैं पेस्ट करता हूँ दोबारा, यहाँ से चेक करेंगे तो थोड़ा सा इसको ये सेंटर में कर देगा, है ना। तो डायलॉग, डायलॉग ने क्या कर दिया, यहाँ से इसको सेंटर में कर दिया। ओके, इसके अंदर आपको मिलता है मॉडल हाइफन बॉडी। तो मॉडल हाइफन बॉडी अगर मैं लगाता हूँ, देखो नोटिस करूँ, चलो मॉडल हाइफन कंटेंट लगाना है पहले आपने, राइट। तो देखो इससे क्या होगा, बेसिकली इसका बैकग्राउंड वाइट हो जाएगा पीछे, ठीक है, अगर आप मॉडल हाइफन कंटेंट लगाते हो तो। तो हमें लग रहा है यहाँ पे स्पेसिंग का इशू है, तो स्पेसिंग को ऐड करने के लिए आपको मॉडल हाइफन बॉडी लगानी होती है। सो मॉडल हाइफन बॉडी यहाँ पे पैडिंग अप्लाई कर देगी बेसिकली। नोटिस करो, चेक करेंगे, देखो यहाँ पे क्या हो गया, पैडिंग अप्लाई हो गई है, राइट। चलो तो मैं थोड़ा कंटेंट ज़्यादा कर लेता हूँ इसका। मैंने एल ओ आर ई एम यहाँ पे लिख के एंटर प्रेस कर दिया, थोड़ा कंटेंट इसमें एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा, है ना। अच्छा, अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो मॉडल पॉपअप है ये बिल्कुल पेज के सेंटर में हो, तो उसके लिए आपको क्लास मिलती है modal hyphen dialog hyphen centre, ठीक है। चेक करेंगे देखो क्या होगा, ये पेज के सेंटर में आ जाएगी, है ना। ओके, अब हमें यहाँ पे हेडर भी ऐड करना है, तो जहाँ पे बॉडी ओपन हुई है इससे पहले मैं मॉडल हाइफन हेडर अप्लाई कर दूंगा, राइट। तो कोई भी हेडिंग लगा लेते हैं यहाँ पे, वेलकम टू bootstrap, चेक करेंगे तो एक हेडिंग यहाँ पे लग गई होगी टॉप में और ये लाइन आ गई होगी इसके बीच में। ये लाइन आ रही है मॉडल हाइफन हेडर की वजह से, राइट। ओके, अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इसमें क्लिक करूँ तो एक यहाँ पे क्लोजिंग का बटन आए जिसमें जब मैं क्लिक करूँ तो ये बंद हो जाए, ठीक है। तो वो करने के लिए आपने यहाँ पे लगाना है बटन और इसमें क्लास मिलती है आपको B T N hyphen close class, ठीक है। तो अगर आप इतना ही लगाते हो, यहाँ पे नोटिस करो वो अपने आप ही राइट साइड में चला जाएगा क्लोज का बटन, बट अभी ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है। अब अगर आप चाहते हो कि ये वर्क करे तो आपने अगेन जावास्क्रिप्ट लगानी पड़ेगी, बिकॉज आपको पता होना चाहिए जावास्क्रिप्ट से आपके कोड में इंटरेक्टिविटी आती है जो सी एस एस प्रोवाइड नहीं करती। तो अगर आप क्लिक कर रहे हो, क्लिक का मतलब यहाँ पे इंटरेक्टिविटी है, ठीक है, वो आपको जावास्क्रिप्ट से मिलेगी। तो उसके लिए आपको यहाँ पे data hyphen B S hyphen dismiss लगाना पड़ेगा जो कि उसको क्लोज कर देगा, राइट। चेक करेंगे दोबारा, क्लिक करेंगे, देखो ये बंद हो रहा है यहाँ से। ओके, अगर आप यहाँ पे लगा देते हो फेड इस तरीके से तो ये एनिमेट कर देगा इसको, ठीक है। फेड क्लास अगर आप लगाते हो टॉप में तो ये एनिमेट करने के लिए होती है। चलो अब यहाँ पे जहाँ पे बॉडी बंद हो रही है इसके एंड पे मैं लगा लेता हूँ div class modal hyphen footer और हम दो बटन्स लगा लेते हैं यहाँ पे, कोई भी नाम दे सकते हो इसमें, कॉपी ले लेते हैं इसकी, चेक करेंगे। सो देखो ये चीज़ आ रही है, अभी क्लोज करने पे बंद नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे हम लगा देंगे वही same data hyphen B S hyphen dismiss modal, right. Check करेंगे दोबारा, क्लोज पे क्लिक करेंगे तो ये बंद हो रहा है यहाँ से भी, राइट। अब देखो यार वी एस कोड में ही आपको अगर आप व्यू में जाते हो, ठीक है, ओपन व्यू में, तो यहाँ पे आपको आउटलाइन का ऑप्शन आता है। अगर आप यहाँ पे एंटर प्रेस करोगे तो आपको एक पूरा जो भी हमने कोडिंग करी है, कौन कौन सी क्लास हमने कहाँ कहाँ पे यूज़ करी है और ऑर्डर क्या है, वो आपको शो हो जाएगा सारा, ठीक है। तो आप इसको रेफर कर सकते हो, थोड़ी हेल्प आपको मिल जाती है इस केस में, राइट। तो आई होप यार आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो वीडियो को और सब्सक्राइब करो चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you so much.